आप सभी को मेरा नमस्कार। एक बार फिर से आप सबके सामने उपस्थित हुआ हूं मैं एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास लेकर के। और आज की जो क्लास है वो एग्ज़ाम ओरिएंटेड क्लास होगी, छोटी क्लास होगी लेकिन बहुत ही मोस्ट और बहुत ही एग्ज़ाम ओरिएंटेड क्लास होगी। और इसके अंदर हम लोग देखने वाले हैं बैटरी की क्षमता, बैटरी की कैपेसिटी। आज की क्लास में हम लोग बैटरी की क्षमता या कैपेसिटी के बारे में चर्चा करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले तो हम देखते हैं कि बैटरी की क्षमता होती क्या है। देखिए, बैटरी की क्षमता, बैटरी की क्षमता, देखिए बैटरी की क्षमता को हम लोग बोलते हैं बैटरी की कैपेसिटी। क्या क्षमता बोल दीजिए या कैपेसिटी बोल दीजिए, एक ही बात है। तो बैटरी की कैपेसिटी पूछे तो भी एक ही बात है, बैटरी की क्षमता पूछे तो भी एक ही बात है। तो देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि क्षमता या कैपेसिटी होती क्या है। तो देखो, बैटरी एम्पियर, बैटरी जितना एम्पियर करंट लोड को प्रदान करती है और जितने समय तक प्रदान करती है, उन दोनों का गुणनफल कहलाती है बैटरी की क्षमता। अर्थात बैटरी द्वारा दी गई एम्पियर और कित, दी गई एम्पियर कितने समय तक दे रही है, कितने घंटे तक दे रही है, उन दोनों का गुणनफल कहलाता है बैटरी की क्षमता। अर्थात बैटरी की क्षमता एम्पियर, दी गई एम्पियर और कितने घंटे तक दे रही है, इन दोनों का गुणनफल कहलाता है बैटरी की क्षमता। अर्थात बैटरी की क्षमता को हम लोग एम्पियर घंटे में दर्शाते हैं, यानी एम्पियर हावर में दर्शाते हैं। किसमें दर्शाते हैं? एम्पियर हावर में, एम्पियर हावर में दर्शाते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से बैटरी की कैपेसिटी को मापने की इकाई है एम्पियर घंटे या एम्पियर हावर। ठीक है, और इसको शॉर्ट में हम लोग लिख देते हैं बैटरी की कैपेसिटी को मापने की इकाई एम्पियर का चिन्ह ए और हावर का चिन्ह एच, अर्थात बैटरी की कैपेसिटी को मापने की इकाई है ए एच। ठीक है, बैटरी की कैपेसिटी को मापने की इकाई क्या है? ए एच है। एग्जामों में बार बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है कि बैटरी की क्षमता को या बैटरी की कैपेसिटी को मापने की इकाई क्या है, तो ए एच आपको आंसर देना है, एम्पियर हावर आपको आंसर देना है। ठीक है, अब देखिए इससे संबंधित एग्जाम में क्वेश्चन भी आ जाते हैं, तो कैलकुलेशन के क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं, तो मैं आपके लिए क्वेश्चन लेके आया हूं। तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं, दो एक बातें आपको बैटरी की क्षमता के बारे में बता देता हूं। देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि बैटरी की क्षमता का कोई क्वेश्चन आता है तो बैटरी से हम लोग 25 एम्पियर से अधिक करंट आउटपुट में नहीं ले सकते। 25 एम्पियर से अधिक करंट हम लोग आउटपुट में नहीं ले सकते हैं। ये बात आपको विशेष तौर पे ध्यान रखना है। अर्थात बैटरी की डिस्चार्जिंग करंट का मान 25 एम्पियर से अधिक नहीं हो सकता। ठीक है, उसके बाद दूसरी महत्वपूर्ण बात यह कि जब भी आप कैलकुलेशन का क्वेश्चन करो तो प्रत्येक राशि अपनी मूल इकाई में होनी चाहिए। तो आइए क्वेश्चन करते हैं हम लोग बैटरी की क्षमता का या बैटरी की कैपेसिटी का। सबसे पहला क्वेश्चन है, एक सौ ए एच बैटरी प्रदान करेगी, एक सौ ए एच बैटरी प्रदान करेगी। तो देखिए, 100 एएच बैटरी प्रदान करेगी 100 एम्पियर धारा एक घंटे तक, 50 एम्पियर धारा दो घंटे तक, 5 एम्पियर धारा 20 घंटे तक और उपरोक्त सभी। तो इसमें क्या आंसर होगा ये हमें फाइंड करना है। तो देखिए, सबसे महत्वपूर्ण बात आपको बता दूं कि हम लोग लगातार आपके लिए विशेष कक्षाएं लेके आ रहे हैं, तो आप सभी का एक दायित्व बनता है कि आप भी हमारी कक्षाओं को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर अच्छी लगे तो आप लोग इनको लाइक और नए जुड़े हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर ले, क्योंकि आगे आने वाली और भी महत्वपूर्ण कक्षाओं का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके। तो इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे करेंगे, आप, आपने आंसर निकाल भी लिया होगा कि आंसर कैसे आएगा। तो देखिए, मैंने आपको अभी अभी क्या बताया कि बैटरी की डिस्चार्जिंग करंट का मान, कौन सी करंट का मान, डिस्चार्जिंग करंट का मान 25 एम्पियर से अधिक नहीं होना चाहिए। डिस्चार्जिंग करंट 25 एम्पियर से अधिक कभी भी नहीं हो सकती है। तो देखिए, यहाँ कैलकुलेशन किया 100 इंटू एक तो 100 ए एच आ रहा है, यहाँ भी 100 ए एच आ रहा है कैलकुलेशन, तो यहाँ 50 इंटू दो किया तो 100 ए एच आ रहा है, ठीक है, और यहाँ 5 इंटू बीस किया तो 100 ए एच आ रहा है। कैलकुलेशन के हिसाब से तो उपरोक्त सभी आंसर होगा, लेकिन मैंने क्या बताया कि डिस्चार्ज करंट का मान सौ एम, पच्चीस एम्पियर से अधिक नहीं हो सकता, यहाँ 100 है तो ये ऑप्शन हो ही नहीं सकता। यहाँ कितना है, 50 एम्पियर है, तो ये भी ऑप्शन हो ही नहीं सकता। और यहाँ डिस्चार्जिंग करंट 5 एम्पियर है और 5 को घंटों से गुणा किया तो बीस पाँच सौ ए एच, अर्थात बिल्कुल राइट आंसर क्या होगा, सी ऑप्शन आपका यहाँ पे राइट आंसर होगा। तो इस प्रकार से आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है कि कैलकुलेशन सही आने से ही आप लोग उपरोक्त सभी कर दो, गलत हो जाएगा। तो इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है, डिस्चार्जिंग करंट का मान कभी भी कितने एम्पियर से ज़्यादा नहीं हो सकता, 25 एम्पियर से अधिक नहीं हो सकता। उसके बाद अगली बात करते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। एक 6000 एम ए एच की बैटरी 400 मिली एम्पियर धारा कितने समय तक प्रदान करेगी। देखिए 6000 एम ए एच की बैटरी है। देखिए सबसे पहली बात तो मैंने क्या बताया आपको कि मूल इकाई जो है बैटरी की क्षमता की ए एच है, तो इसको पहले तो ए एच में कन्वर्ट कीजिए। तो इसको हम लिखेंगे 6000 इंटू एम का मतलब है मिली, मिली का वैल्यू होता है 10 की पावर माइनस तीन, ए एच है ये, ठीक है। तो इसको अगर हल करें हम तो एक जीरो दो जीरो तीन जीरो, ये 10 की घात प्लस की तीन है और ये 10 की घात माइनस की तीन है, तो ये माइनस की घात तीन, 10 की घात प्लस की तीन यानी तीन जीरो से कट जाएगी, तो आएगा हमारे पास छः ए एच, अर्थात ए इंटू एच बराबर बैटरी का छः है। ए इंटू एच बराबर कितना है, छः है। तो बैटरी 400 मिली एम्पियर धारा, देखिए <clears throat> धारा जो है धारा का जो मात्रक है वो एम्पियर है, मिली एम्पियर नहीं है। तो हम कैसे लिखेंगे इसको? 400 मिली एम्पियर। देखिए 400 इंटू दस की पावर माइनस तीन एम्पियर ऐसे लिखेंगे, ठीक है। अब देखिए <clears throat> तीन संख्या छोड़ के, सॉरी माइनस की घात तीन है, दो जीरो है, तो कट नहीं रही है। कटने का मतलब है कि माइनस की घात को ऊपर से कहाँ ले जाएंगे, नीचे ले जाएंगे। तो ये हो जाएगा 400 बटे दस की पावर प्लस की तीन, अर्थात 400 बटे एक हज़ार, ठीक है। माइनस की घात ऊपर से नीचे जाएगी, किसकी हो जाएगी, प्लस की। तो एक जीरो दो जीरो एक जीरो दो जीरो, दस का भाग पॉइंट चार में दिया और दस का भाग चार में दिया तो पॉइंट चार एम्पियर। ये लो एम्पियर में चेंज हो गया, अब आसानी से आप कैलकुलेशन में शामिल कर लो। तो एम्पियर का जो वैल्यू है ना वो हमारे पास आ गया जीरो पॉइंट चार एम्पियर इंटू हावर बराबर है छः। तो देखिए हावर बराबर होगा छः बटे पॉइंट चार। देखिए पॉइंट हटाने के लिए ऊपर एक जीरो बढ़ा देंगे, साठ बटे चार। चार का भाग साठ में दिया तो कितनी बार, पंद्रह बार, अर्थात कितने हावर आ गए, पंद्रह हावर, पंद्रह घंटे। तो ऑप्शन क्या होगा राइट आंसर, डी ऑप्शन। तो इस प्रकार से हम लोग कैलकुलेशन के क्वेश्चन भी आसानी से कर सकते हैं, ठीक है। तो आज की क्लास में हम लोग इतना ही देखेंगे, मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए आप लोग तैयार रहिए। तब तक के लिए सबको नमस्कार, धन्यवाद।